नमस्कार, Capital TV Bihar देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ दिव्या सिंह। Lok Sabha चुनाव 2024 को लेकर कई नए चेहरे सामने आ रहे। नए चेहरे में पूर्व IPS BK Ravi का भी नाम जुड़ गया है। वहीं सुरक्षित सीट पर Congress के दावों को लेकर आलाकमान की दुविधा बढ़ गई है। भरोसेमंद सूत्रों का कहना है कि समस्तीपुर और Jamui seat को चिन्हित किया गया है, लेकिन संकट यह है कि एक से ज्यादा रिजर्व सीट मिलना संभव ही नहीं है। तो फिर क्या होगा? Congress Samastipur पर जोर लगाएगी या Jamui पर? इस कहानी में तब नया मोड़ आ गया जब तमिलनाडु में डीजी रहे BK Ravi ने नौकरी छोड़ Congress में जाने का फैसला किया और Samastipur Lok Sabha seat पर अपना दावा ठोक दिया। ऐसे में कई तरह के सवाल उठ रहे हैं, आज इसी पर चर्चा करेंगे। मेरे साथ पटना से जुड़े हुए वरिष्ठ पत्रकार सरोज सिंह जी। सरोज जी, Congress आला कमान की दुविधा बढ़ गई है, क्या लगता है Congress Jamui seat या Samastipur seat, किसको तवज्जो देगी?
देखिए, BK Ravi कौन है पहले इसके बारे में जानना जरूरी है। देखिए, तमिलनाडु में डीजी रहे हैं, अभी वो वहाँ से अपनी नौकरी छोड़ के Congress पार्टी में शामिल होने वाले हैं। कल ही एक बड़ा कार्यक्रम सदाकत आश्रम में होने जा रहा है जिसमें वो पार्टी की सदस्यता लेंगे। दिल्ली में वैसे उनका मिलन समारोह हो चुका है, लेकिन बिहार में वो चाहते हैं कि बड़े स्तर पर ये कार्यक्रम हो, तो सदाकत आश्रम में कल उनका मिलन समारोह है। रविदास समाज से आते हैं और कोशिश में है, सहरसा के रहने वाले हैं और कोशिश कर रहे हैं कि समस्तीपुर से वो चुनाव लड़ें और उन्होंने दावा भी ठोका है और समस्तीपुर में उनकी तैयारी भी है। तो BK Ravi का यही है। और दिल्ली में कुछ आला कमान के जो जुड़े हुए नेता हैं उनके हाथ जो है इनके साथ है, ऐसा बताया जा रहा है। इसके अलावा BK Ravi का बिहार में अभी कोई उस तरह से Congress पार्टी को लेकर कोई योगदान नहीं है, क्योंकि वो पुलिस सेवा में थे। पुलिस सेवा छोड़ के Congress पार्टी में आए हैं और उनका दावा है कि वो Samastipur seat Congress के लिए जीत के लेके आएंगे। अब IP Gupta की बात है तो IP Gupta की तैयारी तो सालों साल से चल रही है Jamui Lok Sabha seat के लिए। पान समाज के नेता हैं, अभी जो जातीय सर्वे आया है उसमें जो पान समाज की आबादी दिखाई गई है वो आप जानते हैं कि चौदहवें नंबर पर पान समाज है बिहार में, तो एक बहुत बड़ी आबादी है। Congress को और महागठबंधन को इसका फ़ायदा अगर लेना है तो फिर IP Gupta को इग्नोर पार्टी नहीं कर सकती है। तो IP Gupta ने भी अपनी स्तर से तैयारी की है। Jamui में तो वो तैयारी कर ही रहे हैं। इसके अलावा समस्तीपुर में भी जो हमारे सोर्स हैं बताते हैं कि 30 दिसंबर को एक बड़ी सभा वहाँ वो करने जा रहे हैं। पटेल मैदान है समस्तीपुर में, वहाँ पे 30 दिसंबर को वो एक बड़ी सभा करने जा रहे हैं। मतलब है कि प्लान बी भी IP Gupta ने तैयार कर रखा है कि अगर Jamui seat नहीं भी होगी तो समस्तीपुर भी उनका कम नहीं रहेगा, वहाँ भी उनकी तैयारी है। मतलब दोनों सीट से BK Ravi के आने के बाद समस्तीपुर में उन्होंने गतिविधियां बढ़ाई है और दोनों ही सीटों पर बराबर तैयारी कर रहे हैं। जो भी सीट कांग्रेस के खाते में जाएगी उस पर आईपी गुप्ता का अपना दावा होगा। इसलिए ये नहीं कहा जा सकता है कि BK Ravi के आ जाने से आईपी गुप्ता ने अपना दावा टिकट के लिए छोड़ दिया है। Jamui तो उनके लिए है ही है, क्योंकि वहीं के वे रहने वाले हैं, लेकिन समस्तीपुर में भी वो लगातार लगे हुए हैं और 30 तारीख को एक बड़ी सभा पटेल मैदान में वो करने वाले हैं। तारीख 31 भी हो सकती है, लेकिन ज़्यादा संभावना है कि 30 तारीख को ही वो, वो सभा करेंगे पटेल मैदान समस्तीपुर में और अपनी ताकत दिखाएंगे कि जितनी ताकत उनकी Jamui में है उससे कम ताकत उनकी समस्तीपुर में नहीं है। तो दावा है BK Ravi का भी, दावा है आईपी गुप्ता का भी। तो देखिए दोनों में कौन भारी पड़ेगा। लेकिन सबसे बड़ा सवाल यह है कि कांग्रेस को सीट मिलती कौन है, समस्तीपुर मिलेगी या Jamui मिलेगी। दोनों प्रत्याशी अपना अपना जोर आजमाइश है, समय बता देगा कि कौन किस पर भारी पड़ता है।
सरोज जी, दिल्ली के कई नेताओं का हाथ BK Ravi के साथ है। अब सवाल उठता है कि पान समाज के राष्ट्रीय अध्यक्ष और कांग्रेस के सीनियर नेता आईपी गुप्ता का क्या होगा? Jamui में उनकी तैयारी तो जोरों शोरों से चल रही है, पार्टी के बड़े नेताओं में उनकी पकड़ है, तो क्या आईपी गुप्ता अपना दावा छोड़ देंगे और BK Ravi आगे निकल जाएंगे? समस्तीपुर या Jamui, कौन होगी कांग्रेस की पहली पसंद? क्या BK Ravi पर आईपी गुप्ता भारी पड़ने वाले हैं? क्या लगता है आपको?
देखिए, बिल्कुल सही सवाल है कि कांग्रेस जो है समस्तीपुर सीट लेगी या Jamui की सीट लेगी। मिलना एक ही है, रिजर्व सीट है, तो स्वाभाविक है दोनों सीटों पर जद्दोजहद चल रही है। लेकिन आपको हम बताएं कि समस्तीपुर सीट से कांग्रेस हमेशा चुनाव लड़ती रही है। जो 19 का चुनाव हुआ वहां भी उसके प्रत्याशी थे अशोक राम जी, लेकिन प्रिंस राज से वो चुनाव हार गए। तो कांग्रेस की जो स्ट्रेटजी है इस बार जो दिल्ली के स्तर पर बनी है कि वैसे ही सीट ली जाए जहां से जीत की संभावना ज़्यादा है। तो समस्तीपुर में चूंकि टेस्ट हो चुका है, वहां संभावनाएं कम हैं, तो क्यों ना ही Jamui seat पर जोर आजमाइश की जाए। इस पर विचार कांग्रेस आलाकमान कर रही है। तो जहां तक तवज्जो देने की बात है, अगर कांग्रेस की चली तो कांग्रेस की पहली पसंद Jamui होगी, ना कि समस्तीपुर, क्योंकि समस्तीपुर में बार-बार कांग्रेस को हार का सामना करना पड़ा है। और दूसरी बात यह है Jamui seat को लेकर कि वहां पे जनता दल यूनाइटेड और आरजेडी भी बहुत इंटरेस्टेड नहीं है चिराग पासवान के खिलाफ चुनाव लड़ने को लेकर, क्योंकि चिराग पासवान वहां पे काफ़ी मजबूत हैं, आज के तारीख में भी मजबूत हैं और एनडीए के फोल्ड में वो और भी मजबूत हो जाते हैं। तो एक ऐसा प्रत्याशी चाहिए Jamui में जो वहां से उनके खिलाफ लड़ सके। तो जनता दल यूनाइटेड और राजद तो उस हिसाब से इंटरेस्टेड नहीं है, लेकिन कांग्रेस से आईपी गुप्ता जो पान समान के राष्ट्रीय अध्यक्ष भी हैं, वो पूरी तैयारी कर रहे हैं Jamui के लिए और उनका दावा है कि वो चिराग को वहां से पटकनी देंगे। तो एक उम्मीदवार के तौर पर आईपी गुप्ता वहां पे मजबूत कांग्रेस की तरफ से हैं, इसलिए कांग्रेस चाहती है कि Jamui seat ही ली जाए, ना कि Samastipur सीट ली जाए। वैसे तो सारी चीज़ें महागठबंधन के मीटिंग में तय होगा, लेकिन अगर कांग्रेस के लिहाज से जो हम लोग की समझ है वो ये है कि कांग्रेस इस बार Jamui seat को ही तवज्जो देगी।
Lok Sabha चुनाव 2024 के मद्देनजर बिहार में कांग्रेस ने एक रिटायर्ड आईपीएस अधिकारी पर दाव लगाने की तैयारी कर दी है। तमिलनाडु के डीजीपी रह चुके BK Ravi को समस्तीपुर सुरक्षित सीट से Lok Sabha चुनाव लड़ाने की चर्चा तेज हो गई है और इसके संकेत खुद BK Ravi ने दिए हैं। आप अपनी राय हमें कमेंट करके जरूर बताएं और देखते रहिए Capital TV Bihar. नमस्कार।
हमारे व्रत हमारी परीक्षा, लक्ष्य तक पहुंचने की हमारी संयमित प्रतीक्षा। हमारे छठ से और हमारे हठ से पूरी दुनिया वाकिफ है। हमें विकल्प पर नहीं, अपने दृढ़ संकल्प पर अटूट विश्वास है, क्योंकि हार हम मानेंगे नहीं और विपरीत परिस्थितियों पर प्रहार हम छोड़ेंगे नहीं, जब तक हमारी जीत सुनिश्चित नहीं हो जाती, क्योंकि हम बिहार से हैं। Capital TV पर मैं अमित प्रकाश लेकर आ रहा हूं बिहार पर एक ब्रांड न्यू स्पेशल शो, हम बिहार से हैं।